सो हे नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। एंड यहाँ पे Realme 7 के लिए एक और नया अपडेट रोल आउट होना शुरू हो गया है और इस अपडेट का नाम है A.65। अगर आपके में इससे पहला वाला जो A63 update था वो नहीं आया है तो डायरेक्टली आपको ये A65 update receive हो जाएगा। आपको करना क्या है, सिंपली जाना है अपनी सॉफ्टवेयर अपडेट में और ये मोस्टली सभी को OTA तक अभी मिलना शुरू हो गया है। मुझे भी यार फर्स्ट टाइम OTA मिल गया Realme की तरफ से, I don't know लेकिन कैसे ये चमत्कार हो गया, लेकिन ये OTA आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर आपके में A63 आ गया था तो उसके बाद ये आपको A65 update देखने के लिए मिलेगा। करीबन 200 MB के आसपास की मुझे ये अपडेट देखने के लिए मिली है। अगर बात करें कि क्या फीचर्स में आपको इसमें नया देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे एक चीज क्लियर कट Realme की तरफ से बता दी गई थी कि ये अपडेट जो है वो मोस्टली A63 वाला जो अपडेट आया था वही अपडेट है, उसके अंदर थोड़े से जरा सी फिक्सेस करे गए हैं जो कि वो आपके गोस्ट टच वगैरह के थे, उसको फिक्स करके यहाँ पे ये A65 दिया है। काफी सारे लोगों को A63 आ गया था, उसमें प्रॉब्लम काफी सारी लोगों को काफी नई नई आ भी गई थी, काफी लोगों की सॉल्व हो गई थी, जिनकी नहीं हुई है अब वो उनको ये A65 वाला अपडेट मिलेगा जिससे सारी प्रॉब्लम उनकी जो भी है सब सॉल्व हो जाएगी। अगर यहाँ पे मैं बात करूं तो चेंज लॉग आप देख सकते हो, optimise image quality of main lens, जो कि मेन आपको 64 मेगापिक्सल वाला कैमरा रहता है उसको ऑप्टिमाइज करा गया है। उसी के अलावा टच एल्गोरिथम को भी इंप्रूव यहाँ पे करा गया है, यानी जो आपके गोस्ट टचेस वगैरह देखने के लिए मिल रहे थे उनको भी इसके अंदर इंप्रूव किया गया है। उसी के अलावा सम ऑप्टिमाइजेशन करा गया है फ्लुएंसी में, और स्क्रीन फ्लिकर जो हो रही थी आपकी लो ब्राइटनेस के अंदर उसको भी यहाँ पे इसके अंदर फिक्स करा गया है। अगर सबसे पहले मैं बात करूं कैमरा की, तो कैमरा इमेजेस काफी अच्छी यहाँ पे आ रही है। इवन मैंने अभी यार इंडोर लाइटिंग के अंदर लो लाइट में मेन कैमरा से पिक्स क्लिक करी और काफ़ी अच्छी डिटेल्ड पिक्स निकल के आई। I am really surprise, लेकिन जो क्वालिटी निकल के आ रही है इस टाइम पे पिक्स की ना, वो बहुत ही मस्त यहाँ पे निकल के आई है। इवन फ्रंट कैमरा भी काफ़ी अच्छे से यहाँ पे पिक्चर्स निकाल रहा है, तो मेन कैमरा की क्वालिटी ज़रूर से इंप्रूव हुई है, ये मुझे बिल्कुल अच्छा यहाँ पे लग रहा है। और ये चीज़ काफ़ी अच्छी है कि कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे हैं, हालांकि थोड़ी कॉन्ट्रास्ट अब मुझे लग रहा है इंक्रीज कर दिया गया है लो लाइट के अंदर, लेकिन डिटेल्स वगैरह देखने के लिए मिल रही है, ये काफ़ी बेटर चीज़ यहाँ पे मुझे लगी है। उसके अलावा जो अल्ट्रा वाइड लेंस है वो वैसा ही है, ज़्यादा कुछ उसमें इंप्रूवमेंट नहीं लगा है मुझे, और अल्ट्रा वाइड में थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, लेकिन डिटेल्स वगैरह इतनी नहीं आती अल्ट्रा वाइड में, काम चलाओ आपको अल्ट्रा वाइड देखने के लिए मिलता है, ऐसा मैं कहूँगा। उसके अलावा और कोई नया फीचर्स तो ऐड नहीं करा गया है। 64 megapixel pro mode, slow motion वगैरह ये सब अच्छे से नॉर्मल से वर्क करते हुए आपको मिलेंगे। नाइट मोड, वीडियो मोड ये सब भी आपको मिल जाता है और अच्छे से सुपर फाइन वर्क कर रहा है। मुझे कैमरा में ज़्यादा कोई कंप्लेन नहीं है, बस अल्ट्रा वाइड को थोड़ा सा फिक्स करे। फ्रंट कैमरा भी काफ़ी अच्छे से इन्होंने फिक्स कर दिया है, तो फ्रंट कैमरा में भी मुझे इतना इशू नहीं लगता है। काफ़ी अच्छे से इमेजेस वगैरह क्लिक हो जाती हैं। और जो बैकग्राउंड में पहले इशू आ रहा था ना कि बैकग्राउंड ऑटोमेटिकली यहाँ पे यार जो बहुत ज़्यादा ब्राइट हो जा रहा था अगर आपके बैकग्राउंड में कुछ है तो उसको भी यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। ज़्यादा आपको ओवर शार्पनिंग वगैरह भी नहीं देखने को मिलती है, काफ़ी अच्छे से इमेजेस आ जाती हैं। हालांकि इंडोर लाइटिंग में थोड़ी डिटेल्स की कमी यहाँ पे हालांकि मैंने ज़रूर से महसूस करी है। अब यहाँ पे बात करें जो कि मेजर एक और इशू देखने के लिए मिल रहा था वो था काफ़ी लैग का। तो पिछले अपडेट में मुझे जब ये अपडेट आया था तो बहुत ज़्यादा लैग होने लगा था डिवाइस, एकदम सडन जो ड्रॉप हो जाता है एफपीएस का वैसे लग रहा था। लेकिन इस अपडेट में यार इस डिवाइस को बहुत ज़्यादा स्मूथ अच्छे से कर दिया गया है। अब आपको यहाँ पे फील होगा कि हाँ यार 90 हर्ट्ज डिस्प्ले आपको देखने के लिए मिलेगी और कहीं भी लैग नहीं मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सारी चीज़ें मैंने ओपन करी हुई है, तभी छः जी बी से दो जी बी अभी भी बाकी है। और अगर मैं यहाँ पे क्लीन करके आपको पूरा दिखाऊं तो अभी भी यहाँ पे आप देख पाओगे करीबन तीन जी बी के आसपास छः जी बी में से आपको फ्री मिलता है। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा प्रॉमिसिंग है कि हाँ यार इस अपडेट के बाद आपका मेमोरी मैनेजमेंट भी थोड़ा सा बेटर हुआ है, तो आपको लैग वगैरह भी नहीं देखने को मिलेगा। पिछली अपडेट में करीबन दो ही जीबी फ्री मुझे मिल रहा था, तो इस अपडेट में ये आपको यहाँ पे दे दिया गया है, तो ये काफ़ी बेटर यहाँ पे कर दिया गया है, मैं ऐसा कहूँगा। उसी के अलावा यहाँ पे आपको काफ़ी सारे लोगों को स्क्रीन फ्लिकर का इशू आ रहा था, हालांकि मेरे लिए वो पिछले अपडेट में सॉल्व हो गया था और इस अपडेट में भी मुझे वो अब देखने के लिए नहीं मिला है स्क्रीन फ्लिकर, तो वो भी एक काफ़ी बेटर चीज़ हो जाती है। उसी के अलावा जिन लोगों को गोस्ट टच का इशू आ रहा था वो भी इस अपडेट के अंदर सॉल्व कर दिया गया है। हालांकि मैंने यार आज तक अभी तक जितने डिवाइस मैंने अभी जितने टाइम हो गया इसको यूज़ करते हुए, मैं पर्सनली इसको यूज़ कर रहा हूँ अपना फ़ोन करीबन एक महीने के आसपास से, तो मुझे कोई भी इशू इसके अंदर नहीं आया है और ये चीज़ मुझे काफ़ी बेटर लगी है। गोस्ट टच मुझे आज तक फेस करने को नहीं मिला है। अगर आपको मिलता है तो हो सकता है इस अपडेट से आपके लिए सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि इस बार काफ़ी सारे लोगों का मैंने देखा है सॉल्व हो गया है गोस्ट टच इशू। काफ़ी सारे लोगों का हो सकता है अभी भी सॉल्व ना हुआ हो, लेकिन मुझे तो काफ़ी अच्छे से यहाँ पे ये अपडेट देखने के लिए मिल रही है। हालांकि पिछले अपडेट में कुछ बग्स आए थे, जैसे कि अगर आप लो ब्राइटनेस में स्क्रीनशॉट लेते हो तो वो स्क्रीनशॉट की ब्राइटनेस भी काफ़ी लो हो जाती है। वो बग अभी भी इसके अंदर है, उसको भी फिक्स अभी तक नहीं करा गया है। वो चीज़ मैंने चेक कर ली तो वो भी आपको देखने के लिए मिलेगा। ओवरऑल काफ़ी अच्छा अपडेट है, कोई भी ऐसा प्रॉब्लम यहाँ पे मुझे इसके अंदर नहीं देखने के लिए मिली। अगर आपको ये अपडेट नहीं आया है तो आप Realme अपडेटर पे जाके वहाँ पे फुल तीन जीबी की जो फाइल है आप उसको डाउनलोड करके इससे अपडेट कर सकते हो और ये चीज़ आपको बस देखने के लिए मिलती है। कोई नई चीज़ इसके अंदर ऐड नहीं हुई है, जब जो चीज़ थी वो सभी पुरानी चीज़ है। और हाँ, बैटरी बैकअप को भी मैं देख रहा हूँ इंप्रूव करा गया है। यहाँ पे हो सकता है अब आपको 10 आवर्स के आसपास का बैटरी बैकअप इजीली देखने के लिए मिल जाए, तो ये भी मैं उम्मीद कर रहा हूँ। मैं इसको चार्ज करके फुल यूज़ करूंगा, उसके बाद ही आपको बता सकता हूँ बैटरी बैकअप के बारे में। लेकिन फिलहाल तो जैसा अपडेट प्रॉमिसिंग मुझे ये लग रहा है, लेकिन कुछ इश्यूज अभी भी फिक्स करना बाकी है, जैसे स्क्रीनशॉट वगैरह का, वो अभी तक इसके अंदर फिक्स नहीं हुआ है। फिलहाल तो इस Video में बस इतना ही। आपको कौन कौन से इशू फेस करने को मिल रहे हैं मुझे बताना कमेंट सेक्शन में। और ये वॉलपेपर अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, जाके ज्वाइन करके डाउनलोड कर सकते हो। और अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो टेलीग्राम ग्रुप में भी पूछ सकते हो। फिलहाल तो इस Video में बस इतना सा, मिलूंगा आपसे एक और नई Video के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye, see you ना नेक्स्ट Video. और हाँ, ये बताओ ये कवर कैसा लग रहा है? मैंने ये कवर ऑर्डर करा था एक वेबसाइट से, काफ़ी कूल लग रहा है। आप चाहते हो उसका रिव्यू करूं तो ज़रूर से बताना। फिलहाल इस Video में इतना ही, टेक केयर, बाय बाय।